हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार आपका भाई चंदन आपके सामने फिर से प्रेजेंट हो चुका है। मेरे प्यारे सिस्टर, आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप लोग ज्वाइनिंग करने वाले हो और ज्वाइनिंग करने से पहले अगर आप इस वीडियो को देख पाते हैं, समझ जाते हैं, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। इसलिए मैं सारे सिस्टर से एक ही बात कहूँगा कि इस वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक देखिएगा, एक मिनट भी आप लोग मिस मत करिएगा। अब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अब आप लोग बिहार सरकार के कर्मचारी हो गए हैं, बहुत खुशी की बात है, बिहार सरकार के स्टाफ हो गए हैं। अब जो ज्वाइनिंग करिएगा तो ज्वाइनिंग के बाद आपको कुछ टर्म कंडीशन दिए गए हैं। आपके जो ज्वाइनिंग का लेटर है, ज्वाइनिंग का जो ऑर्डर जारी किया गया है, ज्वाइनिंग का आदेश जिसमें आपका नाम है, हम आपको दिखाए थे, आप लोग सबके पास प्रिंट आउट जरूर होगा जिन कैंडिडेटों को ज्वाइनिंग होना है। उसमें आप लोग सीरियल नंबर सात पर जाइएगा नीचे, तो वहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, डॉक्यूमेंट का नाम। उस डॉक्यूमेंट के नाम में आपको सीरियल नंबर जो सात का सात आठ आठ डॉक्यूमेंट का नाम लिखा हुआ है, उस आठ डॉक्यूमेंट में आपने दो डॉक्यूमेंट का नाम जरूर सुना होगा या देख लीजिएगा आप लोग। एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट, एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट है एक डॉक्यूमेंट, एक है एम्प्लॉयमेंट बाउंड। अब इस दो चीज़ को समझना होगा, एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट क्या होता है और एम्प्लॉयमेंट बाउंड क्या होता है। दोस्तों ये दोनों फॉर्म आप लोग को भर करके देना है ज्वाइनिंग के टाइम में, और ये दोनों फॉर्म आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। अगर ये दोनों फॉर्म वहाँ पर नहीं मिलते हैं तो आप लोग प्रिंट आउट कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं वहाँ से, या फिर बिहार स्वास्थ्य विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइएगा तो 21 अक्टूबर के डेट में, 21 अक्टूबर को आप लोग को रिजल्ट भी जारी किया गया, और 21 अक्टूबर को डेट में ANM के लिए आ, जो एम्प्लॉयमेंट बॉन्ड होगा, एकरनामा जिसे हम लोग कह सकते हैं, वो सारे जो नोटिफिकेशन होता है उसका अपडेट कर दिया गया है। तो आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हो। और ये सारे काम डिपार्टमेंट का है, वो खुद आप लोग को करवाएंगे, इसलिए आप लोग को परेशान नहीं होना है। आप लोग को ये समझना होगा कि उस जो एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट होता है उस एग्रीमेंट में क्या क्या लिखे होते हैं, और उस एग्रीमेंट को जो कैंडिडेट समझ गया, गौर से सुनिएगा मेरी प्यारी सिस्टर, जो स्टूडेंट उस एग्रीमेंट को समझ गया तो समझ लीजिए कि उसका नौकरी 60 साल तक आराम से हो जाएगा। क्योंकि एग्रीमेंट में एक ऐसा ऐसा पॉइंट लिखा हुआ है, ऐसा ऐसा बात लिखा हुआ है जो सीधे आपकी नौकरी से कनेक्शन है। इसलिए हम बहुत अच्छी से बारीकी से उस नोटिफिकेशन को पढ़े हैं और हम सोचे आपको जानकारी दे देते हैं। तो मेरी प्यारी सिस्टर, हम विलंब नहीं करेंगे और आपसे एक बार छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, देख क्या रहे हो चंदन भाई को, बना लो ना अपना भाई और सब्सक्राइब कर लो ना चैनल को। अभी भी विलंब मत कीजिए, फटाफट सब्सक्राइब करिए चंदन भाई चैनल को, Fast Information को सबसे पहले न्यूज प्रोवाइड कराते रहेंगे। सो के उठते हैं तो आपके लिए न्यूज बनाते हैं और शाम होता है तो आपके लिए न्यूज बनाते हैं, और ये सारे ANM सिस्टर के डेडिकेट करते हैं, ANM सिस्टर के लिए बनाते रहते हैं। तो चंदन भाई को अपना भाई बना लो ना, सब्सक्राइब कर लो ना, पैसा नहीं लेंगे, लाल बटन होगा, सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन डालेंगे सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। चलिए मेरी सिस्टर, आपसे बहुत प्यार है, आप जरूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट देंगे। और डायरेक्ट हमसे बात करने का अगर आपको मन हो रहा है, इच्छा हो रहा है, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन करिए ना टेलीग्राम ग्रुप से और पर्सनल मैसेज करिए ना, वहाँ से आपको जवाब हम दे देंगे। या फिर टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन किए तो वहाँ पर भी आप लोग बातचीत करके सारे प्रश्नों का हल वहाँ से सोल्यूशन निकाल सकते हैं। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और पूरे वो 20-25 रूल रेगुलेशन बताया गया है जो आपकी नौकरी से डायरेक्ट कनेक्शन है, उस चीज़ को समझ लेते हैं। ज्वाइनिंग तो करना ही है, लेकिन उस रूल रेगुलेशन को समझ लेंगे। उसमें बताया क्या क्या गया है, मैं हाईलाइटेड कर देता हूँ कि आपकी नौकरी कितने दिन का होंगे। सबसे नंबर वन पॉइंट, नौकरी कितने दिन का होगा। नंबर टू पॉइंट, आपको सैलरी कितने बनेंगे। नंबर थ्री पॉइंट, आप लोग को छुट्टी कैसे मिलेगा। नंबर फोर पॉइंट, आप लोग अगर रिजाइनेशन देते हैं तो किस स्थिति में रिजाइनेशन देना होगा। नंबर फाइव पॉइंट वहां पर दिया गया है कि अगर आपको नौकरी से हटाया जा रहा है सरकार के द्वारा तो किस स्थिति में आपको हटाए जाएंगे, कारण क्या होगा। ये सारे डिटेल्स जानकारियाँ आपकी नौकरी से कनेक्शन है, ये सारे डिटेल्स जानकारी उस एग्रीमेंट में लिखा हुआ है। तो चलिए डायरेक्ट नोटिस पर ही चलते हैं, स्वास्थ्य विभाग के जो नोटिस जारी किया उसी पर चलते हैं और उस नोटिस को पूरी बढ़िया से हम लोग जानते हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
तो हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और इस स्क्रीन पर हम आपको एक एक करके जानकारी देना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको हम यहाँ पर दो चीज़ दिखाएंगे। एक चीज़ ये हुआ कि बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दूसरा चीज़ अगर बात करोगे इसी नोटिफिकेशन में कि ये नोटिफिकेशन किस डेट में है, कब निकल कर आ रही है सामने, तो इस नोटिफिकेशन के यहाँ पर देख सकते हो पटना दिनांक 21 अक्टूबर 2022। 21 अक्टूबर को आप लोग को ज्वाइनिंग का लेटर भी जारी किया गया था, ज्वाइनिंग से रिलेटेड पूरा नोटिस जारी किए गए थे, आप लोग को मालूम ही होगा। अब ये हम आपको पहले ही बता दिए थे, ये आप लोग को कुछ करना नहीं है, बस आप लोग को जानना है कि आप लोग का एग्रीमेंट क्या होता है। इसलिए सेवा में सभी सिविल सर्जन को लिखे गए हैं और जितने भी सभी सिविल सभी जिला प्रतिरक्षण पदाधिकारी उनको लिखे गए हैं। अब आगे चलेंगे तो हम आपको ये दिखा देते हैं, यहाँ पर देख सकते हो ANM के लिए है। यहाँ पर आप लोग गौर करके देख लीजिएगा, ANM ANM लिखा हुआ है, ANM के लिए संविदा के आधार पर आप लोग नियुक्त होंगे, उनके लिए रहेंगे। और ये खास करके विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार बीस में जो आठ सौ पैंसठ के लिए आया था उसके लिए है, लेकिन आप लोगों के लिए भी यही रूल रेगुलेशन होगा जो अभी आठ सौ पैंसठ आठ हज़ार आठ सौ तिरपन के जो ज्वाइनिंग करेंगे आठ हज़ार पाँच सौ सत्रह कैंडिडेट इसमें से, तो उनके लिए भी है। तो चलिए हम डायरेक्ट आपको लेकर चलते हैं नोटिस पर। आप सबसे पहले यहाँ पर देखना शुरू कर दीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉय सर्विस एग्रीमेंट, यानी कि कॉन्ट्रेक्चुअल जो संविदा पर काम करेंगे उसके एम्प्लॉय का जो सर्विस एग्रीमेंट क्या होता है वो चीज़। तो ये एक फॉर्म है, इस फॉर्म को आप लोग को भरना है, आप लोग आराम से भर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। समझना क्या है सारा चीज़ देखिए यहाँ से एक एक पॉइंट करके क्लियर लिखा हुआ है। पॉइंट नंबर एक कह रहा है कमिटमेंट ऑफ एग्रीमेंट, यानी कि एग्रीमेंट की कमिटमेंट क्या रहेगा। एग्रीमेंट की कमिटमेंट आपको यही रहेगा कि यहाँ पर the agreement of the contractual employ shall be deemed to have concern from यहाँ पे, यानी कि आप लोग कमिटमेंट ऑफ एग्रीमेंट यही हुआ कि आप लोग जो इसमें डेट भराएगा इस डेट से आप लोग अपना संविदा के आधार पर आप लोग एम्प्लॉय होगी, संविदा के आधार पर आप लोग काम करना शुरू करेंगे। अब दूसरा यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि नेचर ऑफ एग्रीमेंट, यानी कि एग्रीमेंट का नेचर क्या है, उसका नेचर क्या होने वाला है। तो नेचर का मतलब ये हुआ, एग्रीमेंट का जो नेचर होगा उसका मतलब ये हुआ this is a time bound employment on contractual basis and the contractual employee will not be claim for any permanent employment. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो आप लोग का नौकरी है टाइम बाउंडेड है। यहाँ पर देख सकते हो टाइम बाउंडेड है, टाइम बांधा रहेगा, जैसे कि पहले ग्यारह महीने के लिए होने वाला है, एलेवेंथ मंथ के लिए आप लोग को नौकरी होगा और आप लोग परमानेंट होंगे, इसके लिए कोई आप लोग क्लेम नहीं करेंगे। ये नहीं कि आप लोग संविदा पर है, कंट्रेक्चुअल जॉब कर रहे हैं, कुछ दिन दो तीन साल चार साल करोगे और परमानेंट करने के लिए यहाँ पर दावा पेश करोगे, वो आपका मान्य नहीं होगा, ये चीज़ कह रहा है। उसके बाद तीसरा नंबर में इस एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है duties and contractual employee. Contractual employee का संविदा के आधार पर जो आप लोग काम करोगे उसका ड्यूटीज क्या होगा, उसका ड्यूटीज क्या होगा यहाँ पर देख सकते हो। The contractual employee job title shall be name of the post, यानी कि आपका जो नेम रहेगा ANM, तो आपका ANM पोस्ट नाम रहेगा यहाँ पर। और roles and responsibilities will be as per term of response reference, यानी कि टर्म ऑफ रेफरेंस में आपको जो वहाँ पर लिखा हुआ है ड्यूटी के बारे में वही ड्यूटी आप लोग को करना होगा। अब यहाँ पर बात आती है कि T O R term of reference में क्या लिखा हुआ है, तो टर्म ऑफ रेफरेंस में क्या लिखा हुआ है, काम के बारे में लिखा हुआ है, और कौन सा काम लिखा हुआ है उसके लिए हम वीडियो बना करके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं कि ANM को ये काम करना होगा। हम आपको दो तीन दिन पहले वीडियो भी डाले थे, उस वीडियो को देख लीजिएगा। या फिर ये जो टर्म ऑफ रेफरेंस यानी कि जो काम करना होगा, जो इसमें ड्यूटीज़ के बारे में बताया जा रहा है, इसके लिए वीडियो जो बनाया है उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, तो सात आठ मिनट का उसको भी देख लीजिएगा, क्योंकि वो काम के बारे में डिटेल्स है। तो ये जो टर्म एंड कंडीशन इसमें लिखा हुआ है काम करने के लिए, वो चीज़ वीडियो आप लोग देखिएगा, वो ऑफिशियल नोटिस जो जारी किया गया है उसके बारे में हम बताए हैं। साथ ही दोस्तों इसमें यह भी लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो कि the contractual employee will be responsible for efficient, satisfactory and economical operation in the area of responsibilities against assigned. यानी कि दोस्तों आप लोग को ये कह रहा है कि आप लोग जो भी संविदा पर काम कर रहे हैं उसका आपको आपका इफिशियंट लगा कर करना है, यानी कि अपनी क्षमता से आप लोग को उस काम को ऑपरेट करना है, ऑपरेशन करना है, बढ़िया से आप लोग को कार्य करना है और खुद को रिस्पॉन्सिबिलिटीज उस क्षेत्र में आप लोग अपना एफर्ट लगाएंगे। और ये भी कह रहा है कि responsibilities once again may be change and when required, यानी कि जब जरूरत पड़ेगा तो आपका जो काम है वो चेंज भी कर सकते हैं, ये इसमें लिखा हुआ है। तो ये काम के बारे में, ये ड्यूटीज़ के बारे में जो नोटिफिकेशन जारी है उसके लिए वीडियो है, आप लोग पुनः एक बार बता रहा हूँ, उसको देख लीजिएगा।
अब आगे चलेंगे पैलेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, यानी कि आप लोग का जो ज्वाइनिंग होगा वो कहाँ पर होगा। तो आप लोग का जो ज्वाइनिंग होगा, the contractual employment shall be station in district, यानी कि आप लोग डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइनिंग किए जाएंगे और डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइनिंग करने के बाद जहाँ पर जरूरत पड़ेगा वहाँ पर आप लोग को ड्यूटीज लगाए जाएंगे, वहाँ आप, वहाँ पर आप लोग को भेजे जाएंगे। जैसे कि मान लो कि एक जिला में आपको मेन रूप से सदर जो राज्य स्वास्थ्य समिति का मेन ऑफिस है जिला के अंतर्गत, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन करा लिए जाएंगे और उस जिला के अंतर्गत जितने भी स्वास्थ्य केंद्र हो, उप स्वास्थ्य केंद्र हो, वहाँ पर आप लोग को ड्यूटीज दिए जाएंगे। तो मेन रूप से डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइन करेंगे, उसके बाद जहाँ पर जरूरत पड़ेगा वहाँ पर आप लोग को दिए जाएंगे, ये चीज़ है। उसके बाद कह रहा है कि यहाँ पर, अम, रिम्यूनरेशन, रिम्यूनरेशन का मतलब है कि सैलरी, सैलरी आपको ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ आप लोग को मिलेंगे, ये पहले भी मालूम है। और ईयरली इंक्रीमेंट होगा कब, जब director in chief health service विचार करेंगे इस पर, तो आपको ईयरली इंक्रीमेंट हो सकता है। यानी सैलरी शुरुआत में ग्यारह हज़ार पाँच सौ देंगे, लेकिन जब इंक्रीमेंट होगा ईयरली में, जब डिपार्टमेंट इस पर चर्चा करेंगे, इस पर बात करेंगे, डिसीजन लेंगे, तो आप लोग को इंक्रीमेंट आप लोग को होगा। यहाँ पर देखिए क्लियर लिखा हुआ है, स्पष्ट रूप से आप लोग पढ़ सकते हो। Yearly increments may be payable as per the decision made by the director in chief health service Bihar Patna depending upon the funds और as per rules decided by the government of Bihar. यानी कि गवर्नमेंट ऑफ बिहार का जो रूल होगा, जो फंड होगा, उसको देखते हुए आपको ईयरली इंक्रीमेंट किया जा सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि इनकम टैक्स के बारे में, यानी कि कुछ इनकम टैक्स भी कटता है, तो जो इनकम टैक्स कटने वाला होगा वो आपको उस टाइम दिखाए जाएंगे, इसके लिए परेशान नहीं होना है। अब कह रहा है कि टर्म ऑफ एग्रीमेंट, एग्रीमेंट का टर्म क्या है, यानी कि एग्रीमेंट का मूल टर्म क्या है वो चीज़ समझिए। तो एग्रीमेंट का मूल टर्म यही है कि आप लोग को साठ साल तक नौकरी दिए जाएंगे, साठ वर्षों तक नौकरी दिए जाएंगे। यहाँ पर देखिए दो चीज़ है, पहले इलेवेंथ मंथ तक दिए जाएंगे, पहले ग्यारह मंथ दिए जाएंगे, फिर अगला साल ग्यारह महीने के लिए बढ़ाया जाएगा, फिर अगला साल ग्यारह महीने के लिए बढ़ाए जाएंगे और साठ साल तक आप लोग की ये नौकरी होगा। लेकिन एक शर्त है इसके लिए, ये साठ साल तक आपकी नौकरी तब रहेंगे जब आप लोग इस शर्त को पूरा करते हैं। Satisfactory performance evaluated by the competent authority, यानी कि आपका जो कार्य होगा, आपका जो कार्य करने का परफॉर्मेंस होगा, उसको कंपोनेंट अथॉरिटी के थ्रू देखा जाएगा, इवैल्यूएट किया जाएगा। अगर आप अच्छे से कार्य कर रहे हैं तो आपको आगे नौकरी दिए जाएंगे, अगर नहीं अच्छा से करेंगे तो वहाँ से आपको हटाया जा सकता है। Continued recruitment of the position by the department, यानी कि, आ, लगातार आप लोग को इस चीज़ को देखे जाते रहेंगे। Contractual employee is the good health continue the service, यानी कि आप लोग को अच्छे से वर्क करना है, कंटिन्यू लगातार अच्छे से वर्क करते रहना है। अगर आप लोग अच्छे से वर्क नहीं करते हैं तो आपके ऊपर गाज गिर सकता है, आपको प्रॉब्लम हो सकती है। Throughout his term of employment the contractual employee has mention honesty and intensity, integrity, integrity, यानी कि आप लोग को आपके ईमानदारी से आप लोग को काम करना है। सेटिस्फैक्टरी परफॉर्मेंस ऑफ सर्विस, यानी कि सर्विस को आपको सेटिस्फैक्टरी करना है, आपको इतना अच्छे से वर्क करना है कि उनको लगना चाहिए कि नहीं ये जो ANM है इनको रखना चाहिए। तो इस ये शर्त है, इस शर्त को आप लोग फॉलो करिएगा। सिंपल सी बात है, ड्यूटी ईमानदारी से करिएगा, अच्छे से करिएगा, आपको नौकरी साठ साल तक की है, आपको कभी नहीं हटाए जाएंगे। आगे चलिए प्रोबेशन पीरियड देख लीजिए। प्रोबेशन पीरियड का मतलब क्या होता है? प्रोबेशन पीरियड का मतलब होता है कि एक पीरियड में आप लोग को रखे जाते हैं, उस पीरियड के अंतर्गत अगर आप लोग गलती करेंगे तो आपको कभी भी हटाया जा सकता है। यहाँ पर देखिए, देखिए लिखा हुआ है प्रोबेशन ऑफ पीरियड आप लोगों के लिए कितना है, the first three month after the commencement of the agreement, <coughs> यानी कि जब आप लोग ज्वाइनिंग करेंगे और इस एग्रीमेंट पर साइन करेंगे तो तीन महीने तक आप लोग का प्रोबेशन पीरियड होगा, यानी कि तीन महीने तक आप लोग को देखा जाएगा, सुना जाएगा, जांच पड़ताल किया जाएगा। उसके बाद आप लोग को पक्का वहाँ पर स्टाफ माने जाएंगे, पक्का ANM जॉब वाले माने जाएंगे। साथ ही दोस्तों टीओआर यानी कि टर्म ऑफ रेफरेंस, यानी कि आपका जो काम है, इसमें टीओआर में आपके काम के बारे में बताया गया। ये काम अगर आप लोग अच्छे से करते हैं ये तीन महीने के अंतर्गत, ये तीन महीने बिल्कुल प्रोबेशन पीरियड होते हैं, तो आप लोग को वहाँ पर रखे जाएंगे, नहीं तो आपको कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है। देख सकते हो टर्मिनेटेड बाय द डिपार्टमेंट, यानी कि कभी भी आपको नौकरी को वहाँ से हटाया जा सकता है। बता देता हूँ कि सरकारी नौकरी में कहीं कहीं पर कोई कोई डिपार्टमेंट दो साल का प्रोबेशन पीरियड होता है। सरकारी परमानेंट नौकरी में, परमानेंट की बात कर रहा हूँ, सरकारी तो आप लोग भी है परमानेंट में, और जो कहीं कहीं पर तीन साल का परमानेंट नौकरी में प्रोबेशन पीरियड दिया जाता है, लेकिन आप लोग को तीन महीने के दिया गया तो आसान है, तीन महीने आप लोग अच्छी तरीके से करिएगा। ये समझिए कि तीन महीने जो पीरियड होता है ये बहुत ही ये होता है, इस पीरियड के अंतर्गत कोई गलती करते हैं तो जल्दी नहीं सुने जाते रहते हैं, इसलिए ये प्रोबेशन पीरियड में अच्छे तरीके से आप लोग को कार्य करना है। आप लोग देख रहे हो सारा चीज़ गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तरह है और परमानेंट नौकरी की तरह है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिपोर्टिंग की बात करें कि रिपोर्टिंग क्या होगा, कैसे होगा, तो रिपोर्टिंग आप लोग देख सकते हो। रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर, कंट्रेक्चुअल ANM का क्या रिपोर्टिंग होगा, रिपोर्टिंग ऑफिसर डीआईओ को करना है, रिव्यूइंग ऑफिसर आपका एससीएमओ होगा, एसआईओ होगा, एक्सेप्टिंग अथॉरिटी आप लोग को डायरेक्टर इन चीफ होगा। यानी कि ये सारे जो सीनियर सर होंगे, सीनियर यहाँ पर ऑफिसर होंगे, ये आप लोग को अंतर्गत होंगे। यानी कि आप लोग एक सीरीज देख लिए, आप ANM है, आपके ऊपर जाएंगे रिपोर्टिंग ऑफिसर डीआईओ, उसके बाद रिव्यू करने वाला होगा एससीएमओ, एसआईओ और एक्सेप्टिंग अथॉरिटी होंगे डायरेक्टर इन चीफ। तो ये चीज़ हो गया। अब इसके बाद करेंगे, उसके बाद पर performance management system. Performance management system की ये हुआ कि the minimum performance benchmark statement is part of the contract, all the individual engaged under government of Bihar compliance the benchmarks would be essential continuity contract of the engagement. यानी कि परफॉर्मेंस और मैनेजमेंट का मतलब है कि आपके जो कार्य होगा उसको मैनेजमेंट तरीके से होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए time and attention, time and attention का मतलब है कि during the continuation of the agreement the contractual employment shall be full involve to the department and shall not deviate from the contractual obligation without the written consent of undersigned reporting officer. यानी कहने का मतलब यह है कि टाइम एंड अटेंशन का मतलब है कि जिस ड्यूरिंग आप लोग को जॉब लगेगा, अगर आप लोग जॉब छोड़ेंगे तो आपको बाय रिटर्न आप लोग को दे कर लिख कर देना पड़ेगा रिपोर्टिंग ऑफिसर को। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद दोस्तों ये सब कोई ये नहीं है, आगे चलते हैं। Confidentially and data protection. Confidentially and data protection का मतलब आप लोग इसमें बता देते हैं, वीडियो लंबा जाता होगा तो हो सकता है कि आप लोग बोर होते होंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप लोग को जो इसमें कार्य किए जाएंगे, सिंपल सी बात है, इसमें जो कार्य किए जाएंगे उसी के बारे में ये सारा चीज़ लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए आप लोग को जो इंपॉर्टेंट और है रिजनेशन के बारे में। रिजनेशन के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ देख सकते हो कि आप लोग अगर रिजाइन करना है तो क्या करेंगे। रिजाइन करना है तो आप लोग को एक नोटिस लिख कर देना है डायरेक्टर इन चीफ को, और आप लोग को उस नोटिस को देखा जाएगा, सब कुछ सही पाए जाएंगे तो एक महीना पहले आप लोग को लिख कर दे देना है, तो आप लोग रिजाइनेशन ले सकते हो। रिजाइनेशन लेने के लिए यहाँ पर <coughs> एक चीज़ और देखा जाता है।
कि the director in chief may if the deemed proper in the special circumstance permit employee to resign from service of the department by the notice less than a month. यानी कि मान लेते हैं कि आपको तीन महीने का प्रमोशन अवधि का टाइम दिया गया, अगर आप लोग दो महीने में रिजाइन देते हो तो आपको एक महीने की सैलरी वापस करना होता है। इसी चीज़ के बारे में इसमें लिखा हुआ है। और उसके बाद देख सकते हो टर्मिनेशन ऑफ एग्रीमेंट, यानी कि टर्मिनेशन ऑफ एग्रीमेंट, एग्रीमेंट को टर्मिनेट करते हो तो ये क्या चीज़ है, यानी कि तीस दिन के अंतर्गत आप लोग को कोई नोटिस दे करके आपको हटाया जा सकता है। यानी कि अगर आप नौकरी में गलती करते हैं तो आपको तीस दिन के अंदर आप लोग को हटाया जा सकता है एक नोटिस दे करके, या फिर अगर आप लोग गलती काम करते हो तो बिना नोटिस दिए भी आपको हटाया जा सकता है। If it is found any time during the service of the contractual employee that has provided false information, यानी कि अगर आप लोग कोई फॉल्स information देते हो, कोई गलत काम करते हो तो बिना नोटिस को आप लोग को हटाया जा सकता है। इसलिए मैं बता रहा था कि इस टर्म कंडीशन को आपको पढ़ना होगा। इसीलिए कोई फॉल्स information नहीं देना है, कोई घूस नहीं लेना है, कोई गलत काम नहीं करना है, किसी से गलत नाजायज़ पैसा नहीं लेना है, ये सारा चीज़ इसमें लिखा हुआ है। तो यही चीज़ अगर आप लोग ध्यान देंगे, अगर नहीं देंगे तो आप लोग को कभी भी संविदा पर से नौकरी हट सकते हैं। इस चीज़ को आप लोग समझ लीजिए। तो ये चीज़ इसमें टर्मिनेशन एग्रीमेंट में लिखा हुआ है। तो आप लोग लगभग हमको लगता है सारा चीज़ समझ गए। अब हम आपको दिखा देते हैं लीव का रूल दिखा देते हैं, छुट्टी का, छुट्टी कैसे लेंगे इसका दिखा देते हैं। The contractual employee will be allowed to avail a leave as per the rule of the department made by contractual employees and with prior approval of the competent authority. यानी कि आप लोग जब छुट्टी लेना होगा तो जो आपके अथॉरिटी होंगे उससे सिग्नेचर कराना होगा, उससे ये करना होगा। साथ ही दोस्तों जो डिपार्टमेंट का रूल है उस रूल के अकॉर्डिंग आप लोग को छुट्टी दिए जाएंगे। ओवर टाइम करिएगा तो ओवर टाइम करने का कोई पैसा आप लोग को नहीं मिलेगा, आप लोग को जो सैलरी है उतना ही मिलेगा। ये नहीं कि आठ घंटा की ड्यूटी है अगर पंद्रह घंटा कर दे तो आपको डबल पैसा मिलेगा, वैसा कुछ नहीं है। इसी में लिख रहा है कि ओवर टाइम का आपको कोई पैसा paid paid for over time, यानी कि not be entitled to be paid for over time, over time के कोई पैसा नहीं दिए जाएंगे। जो रूल है उसके अनुसार आपको छुट्टी दे दिया जाएगा। चलिए ये चीज़ हो गया। उसके बाद देख सकते हो आ, ये सारा चीज़ है जो इंपॉर्टेंट है, ये समझ सकते हो। डिपार्टमेंट पॉलिसी एक बार देख लीजिएगा आप लोग नोटिफिकेशन पढ़ के। डिपार्टमेंट पॉलिसी यही है कि आप लोग को कार्य अच्छे से करना है, कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉयमेंट जो हो, जो सर्विस का रूल है उस रूल को आप लोग को देखते रहना है, उस रूल के अनुसार आप लोग को सारा काम करते रहना है। तो यही सारा नोटिफिकेशन लिखा हुआ था। तो वो एग्रीमेंट का था और उसके बाद एम्प्लॉयमेंट बॉन्ड है, इस बॉन्ड का एक फॉर्म है, इस फॉर्म को प्रिंट आउट करके इसमें भी आप लोग को सिग्नेचर वगैरह सारा चीज़ करके सारा चीज़ अपना साइन वाइन करके आप लोग को जमा करना है। तो दोस्तों आपने समझ लिया कि गवर्नमेंट जॉब में जाओगे तो आपके लिए यही रूल रेगुलेशन लाया गया है जो कि आपके एग्रीमेंट में है, और इस एग्रीमेंट को आपको साइन करके देना होगा जिससे कि आप लोग उसके अंतर्गत कार्य करोगे। तो आप लोग सारा चीज़ समझ गए होंगे। अगर कोई डाउट हो या क्लियर नहीं हुआ हो तो उस पॉइंट को कमेंट करिएगा, हम उस पॉइंट को फिर से दे देंगे। एक बार पुनः बता दे रहा हूँ कि आप लोग इस नोटिस को डाउनलोड करिएगा या टेलीग्राम ग्रुप में डाल देता हूँ, उसमें जा करके पढ़िएगा अच्छा से, एक एक पॉइंट को पढ़ लीजिएगा, हिंदी करके पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपकी नौकरी के बारे में सारा चीज़ इसी एग्रीमेंट में लिखा हुआ है। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। थैंक यू मेरे सिस्टर, और मेरे वीडियो को अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि उन लोगों को भी जानना जरूरी है। और आप लोग को बताऊंगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे सिस्टर। चलिए अब BTSC से रिलेटेड जानकारी देते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.